ठीक हो गया जी। असाइनमेंट्स आपकी दो हैं। पहली ये आपने देखना है कि टाइप्स ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कौन कौन सी हैं। आपने प्रॉम्प्टिंग के थ्रू नहीं देखना, यानी कि large language model like ChatGPT या बार्ड, इनसे नहीं पूछना, अपने बुक्स या डिफरेंट किस्म के रिसर्च पेपर्स को देखना है। सेकंड आपकी जो असाइनमेंट है वो ये है, आपने एक डिफरेंस देखना है जो मैं हर अपने कोर्स के अंदर एक असाइनमेंट ये वाले देता हूँ, that is called data scientist versus data analytics analyst, या data science और डेटा एनालिस्ट एनालिटिक्स में क्या फ़र्क है। इन दोनों को आपने देखना है कि data science versus data analytics क्या है। ये मैंने आपको बता भी दिया है यहाँ पे थोड़ा सा, लेकिन आपने इसको फर्दर एक्सप्लोर करना है। ये चीज़ क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग परेशान हो जाते हैं कि यार मैंने डेटा एनालिटिक्स सीखनी है, मैंने data science सीखनी है। कुछ कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, दोनों नहीं सीखनी, सीधा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में मूव करो। So that is your assignment कि आपने इन दोनों में फ़र्क देखना है। कहाँ पे भेजनी है, आपने इसी वीडियो के कमेंट के अंदर वो दोनों असाइनमेंट्स जो है उन्हें पेस्ट कर देना है। ठीक हो गया, ओके।